अब बात करते हैं लेट वाले sentences की हाले ही लेट वाले sentences मैंने एक आपको बताया था जो थो थोड़ controversy आपको लग रहा था कि let him do करके कुछ ऐसी sentence था जो कि मैंने बताया था कि you are advised या फिर you are ordered से बन सकता है बट अब हम देखते हैं कि real me बनते कैसे हैं जैसे मैं कहूं let me do this तो मैं देखा यह वर्वे यह अपना object है यहाँ पर object है तो कैसे बनेगा let this be do का हो जाएगा done by me यह बाद मैं पहले आपको ध्यान से बता चुका हूँ let us sing a song तो हर अपना subject है यहाँ पर क्योंकि उसको गाने दो गाने का वो लड़की खुद करेगी sing verb is a song आपका object है तो let a song फिल लगाएंगे be sing की third form होती sung sing sing sung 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 by her correct no problem let us discuss the matter अब इसमें क्या करना है हम लों चाहें तो by us को drop भी कर सकते हैं क्योंकि us जो वो एक understood subject होता है तो let the matter be discussed discussed यह आपका तरीका बनाने का चाहें तो by us लगा सकते हैं कोई problem नहीं है देखें अम लों बनाएंगे sentence कुछ special type के जिसमें infinitive use होगा जिसमें कुछ अले तरीकी structure हम लों follow करेंगे तो समझते जैसे कि there is no pen to buy अगर हम ध्यान दें तो इस sentence में subject कोई भी नहीं है subject कोई भी नहीं है लेकिं infinitive का use हुगा है तो पैसे बहुत कैसे बनाएंगे पैसे बहुत ऐसे बनेगा कि there, there कर लेंगे there, which कर आएगा is no pen का no pen कोई problem नहीं sentence में बस यहाँ पर use करना है to be about to be about इस तरह से बनाएंगे आपको कुछ भी नहीं करना बस यहाँ पर 2 plus V1 को change करेंगे to be और third form में यहीं आपका पैसे बहुत रहेगा there was no man to call there was no man to be very good called clear he has to do it जब भी has to, is to, will have to, am to, are to, was to, were to, has to, have to, had to कुछ भी यह to करके जब आते हैं तो इनका infinitive जो वो to be से बनता है कैसे बनता है सबसे पहले तो अपनी यह verb रही यह object है यह subject है तो हम it को आगे लेंगे तो it के साफसे यहां पर has का has ही रहेगा नहीं तो अगर plural होता तो यह पर have हो जाता it has to be, याद रखना लगाएंगे to be, do के third form हो जाएगी done by him यह ऐसे बनेगा थोड़ा कम साफसे आएगा एक और देख लीजिए यह see रही यह verb रही यह अपना song एक object रहा है तो a song को लेंगे आगे, a song, tense के साफसे आपर is he आएगा, is to be, sing की third form हो जाएगी, sung by her clear, अब देखते हैं, will have to वाला, तो it को आगे नहीं, it अपने साफसे अभी भी लाएगा will have to, it will have to be, manage की third form हो जाएगी, managed by them, I think आपको यह pattern समझ में आया होगा कि इनका पैसे वाज कैसे बनाते हैं, अब आगे फिस से देखते हैं, कि अगर मैं बात करूं कि I am not to teach Hindi, अब मुझे चाहिए इन्फिनिटिम में negative sentence, तो कैसे बनेगा, तो इसका ऐसे बनेगा, कि I subject है, teach मेरा वर्व रियल में हैं, और हिंदी मेरा object, तो हिंदी को आगे लेगे, बन जाएगा, हिंदी, tense के साबसे बार आएगी, is not to be, याद रखना, not to be, ऐसे बनेगा, इस pattern को याद रखना है, इसको इसी sequence में लिखना है, not to be, teach की third form हो जाएगी, taught, by I का हो जाएगा, I think आपको समझ में आ रहा होगा, I am to compose a poem, तो a poem मेरा आएगा, आगे, a poem, tense के साबसे आएगा, is to be composed, is to be composed by me, आपके मन में रहा है, यहाँ पर is being, am being क्यों नहीं आ रहा है, इसलिए नहीं नहीं आ रहा है, कि पैसे वस में is MR का काम बना रहा हो, मैं पैसे वस तो 2 प्लस V1 का बना रहा हो, और 2 प्लस V1 का पैसे वस जो है, वो 2 भी प्लस third form से ही बनता है, clear, फिर इसकी बाद, it is time to prepare for the exam, it is time to prepare for the exam, इसका कैसे बनाएंगे, तो it is time, it is time काम लो, it is time ही लिखेंगे, it is time for the exam to be prepared, it is time for the exam to be prepared, by us, by me, जो भी आपको सेंस में चाहिए, वो लगाएंगे नहीं, बस समझ सकते हैं, अब यह for क्यों आया, to be कैसे होगा, वो आपको मैं अगली सेंटेस समझाता हूँ, it is time to do our work, हमें करना क्या, it is time का, it is time ही लिखना है, it is time, अब अपनी वर्ब क्या है, यह रही, object क्या है, our work, हम इसके ठीक पहले अपने मन से लगाएंगे for, और उसके बाद इस object को जोड़ेंगे, फिर उसके बाद जोड़ेंगे to be, अपने मन से और जो भी वर्ब थी उसकी लगाएंगे third form, अब इस वर sentence में already अपने पास for था, इसलिए हमने for वहाँ पर पहले साही वैसा ही रख दिया, तो it is time बालेकर pattern आपका यह रहा, फिर इसको और एको देखते हैं, कि passive voice जो है, वो infinitive का कैसे बनेगा, passive voice infinitive का कैसे बनेगा, तो I want him to do it, अब मुझे यह चेक करना है कि इस sentence में passive voice किसका बनेगा, मैं चाहता हूँ उससे, sentence का मतलग क्या हुआ, I want him, मैं उससे ही चाहता हूँ, I want him to do it, मैं उससे ही चाहता हूँ कि वो उस काम को करे, यानि कि do it जो है ना, इस काम को करना, उसको मैं नहीं करूँगा, मैं यह चाहता हूँ कि वो इस काम को करे, इसका मतलब I का जो want नहीं I want जो I का verb जो है वो want है और him का जो word है वो do है अब पैसे वास में हमें क्या करना है हमें इस वाले sentence का पैसे वास बनाना है तो अगर हम ध्यानने तो यह वाला तो structure same ऐसे ही रहेगा तो I want का रहेगा I want यह subject है यह वरवे यह object है तो object आगी आता है I want it to plus V1 का पैसे वास बनता है to be I want it to be do की third form done subject जोडते हैं by से और जोडते हैं पीछे यह रहा आपका तरीका चीजे थोड़ी कठिन हो रहे हैं मैं जानता हूं काफी मुस्किल होता चीजे तयार करना लेकिन तयार तो करना ही पड़ेगा क्योंकि लेविल है एक्जाम का फिर एकों दिखते हैं He likes Mohan to read the book वह चाहता है वह चाहता है क्या चाहता है कि Mohan उस किताब को पढ़े तो तो दो रियल में काम क्या है चाहना काम है किक पढ़ना काम है तो decision means ये में काम करेगा कौन ही करेगा कि Mohan करेगा तो ऐसवा पाने मतलब ही नहीं कि असको लिखुढ lower इसके बाद यह मेरा सब्जेट है यह मेरी वर्ब है यह मेरा ऑपजेट है बहले ही मैं जानता हूं आपको टू प्लस वी बन कर रहा हूं इसमर वह वाज बार कहां चला गया कोई प्रोब्लम नहीं है बुक को लेंगे आगे ही लाइक्स दबुक टू बी का बनेगा टू बी थर्ड फॉर्म टू प्लस वी बन का टू बी थर्ड फॉर्म टू बी रैड बाई मोहन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा फिस यह को दिखते हैं आई लाइक ओडियंस टू रेस्पेक्ट मी खेल ध्यान से समझना नहीं त मैं चाहता हूँ और्डियंस और्डियंस से टू रेस्पेक्ट करें किसकी मेरी मैं चाहता हूँ कि और्डियंस आप लो मेरी रेस्पेक्ट करें तो इस सेंटेंस में यह और्डियंस सब्जेट है यह इसका काम है किसका करना रेस्पेट मी का ठीक है तो अब देखिए मैंने I like का तो I like लिखा फिर मैंने किया कि मी को लिया आगे तो मी का तो मी रहेगा क्योंकि भाई वो like के बाद ही तो मी बैसी रहेगा ना देखिए वर्ब के बाद तो मी का मी रहेगा ना अगर ये I like ना होता तो I हो जाता बीच में रखा इसलिए मी का मी ही रहेगा, कोई प्रोब्लम नहीं है I like me to be respected by audience अब ये sentence बना तो इन्हों correct है लेकि नहीं गलत है अब ये sense के आप से गलत है, क्यों? कि I like me, मैं खुद से चाहता हूं सम्मान लोगों के द्वारा प्राप्त करना तो यहां पर मैंने ये देखा कि यहां पर ये subject और ये object दोनों सेम है तो मैंने तो पहले ही यहां पर लिख दिया है तो इसका सही तरीका क्या बनाने का इसका सही तरीका यह है I like मैं चाहता हूं खुद को respect करवाना तो यहां पर मी की जूरूद नहीं क्योंकि आई यहां से पहले ही sense दे रहा है तो मैं जोड़ूँगा to be यह यहां से remove हो जाएगा to be respected अब यहां पर teacher, audience, lawyer जो पहले से hidden होते हैं जो पहले से understood होते हैं उनको अमलोग नहीं लिखते हैं यह हमने hidden subject या hidden agent नाम के beauty में देख रखा है ध्यान से तो I like to be respected sentence अपने इत्व करेक्ट है हम चाहें तो by audience लिख सकते हैं या फिर drop कर सकते हैं तो सही तरीका लिखने का आपका यह रहा फिरेकों देखते हैं see has to see it or to believe it अब यहां से दिमाग घुमने शुरू करेगा कि यहां पर इतनी सारी उल्जने हैं इतना सारा logic फस गया है कि कितना कितना क्या क्या करें तो I solve करने कोशस करते हैं अगर आप ध्यान दो तो यह subject है कोई दिक्काद नहीं है यह अपनी has to see एक वर भी रही जिसका object यह है और एक to believe और इसका object यह रहा तो हम यह काम करते हैं कि दोनों में object it है तो ले लेते हैं common mathematics की जगरे की तरह से common ले लेते हैं तो मैंने यहां पर लिख दिया it अगर मैं ध्यान दू तो दोनों के लिए has common है इसलिए has एक बार लिखा है जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि जैसे की will औ can में दोनों call common था वैसे ही तो यहां पर हो जाएगा it has to be अब इसका बनाएगे to be seen फिर जोड़ेंगे और फिर से जोड़ेंगे to be believed by see का हो जाएगा her आया थे हैं आपको थोड़क कम समझी में आया होगा देखिए दोनों में it same object है तो मैंने पहले ले लिया दोनों में common help है और कौन सी है has तो it किसाब से has ही आएगा इसका passives बनेगा to be third form to be third form और कर लगाया और to be first form to be third form by subject तो इस तरह इसका बनेगा passives नया pattern हो सकते हैं नई बात हो सकती हैं जानता हूं इसलिए प्रॉब्लम हो रही होगी लेकिन तरीका को सीखना पड़ेगा यह नई लेविल पर राम वांट संबन टू टेल ए स्टोरी राम चाहता कि कोई कोई कानी सुना है तो राम को चाहना तो यह कोई काम नहीं है यहाँ पर राम वांट का राम वांट रहेगा यहाँ पर वांट हो जाए वलकि राम वांट तो सम्मन सब्जेट है तो टेल मेरा एक वर्ब और स्टोरी मेरा हो जाएगा object तो object को लाएंगे आगे तो ए स्टोरी to be का हो जाएगा यहाँ पर third form to be told हमने सीखा था by someone, somebody, no one, nobody कुछ भी पीछे नहीं लिखते हैं जैसे यहाँ पर audience को हमने छोड़ दिया था वैसे हम लोग यहाँ पर by someone छोड़ देंगे तो यह sentence अपना correct बनाया है एक और दिखते हैं sentence He made you work यह आपका जो work होती है जिनका नाम होता है causative works उसका यह passive voice है पहला बाला बनाना है तो He made you work तो You अपना subject है तो You को रखेंगे You You were made देखिए अगर मैं make को active works में लिखता हूँ तो वहाँ पर अगली जो work देखिए make एक work है और work काम करना यह दूसर work है तो make के बाद जो अगली वर्व आती है वह without two आती है मतलब इतरी से कर सकते हैं कि वर्व की first form में आता है वहाँ पर two use नहीं करते हैं bare infinite का use होता है लेकिन जब मैं इसका passive voice बनाऊंगा तो वहाँ पर two का use करेंगे तो you were made to work you were made to work by him एवाँ फेसे सुन लो जब make का use हम लोग active voice में करते हैं तो अगली वर्व जो होती है वो खेल first form में आती हैं उसमें two का use नहीं करते हैं जब इसका passive voice बनाते हैं तो हम mate के साथ में जो भी वर्व है उसके साथ में लोग make की जो भी फॉर्म क्या थर्ड फॉर्म ही आएगी वहाँ पर तो उसके जाथ में two भी लगाएंगी और वर्व की first form को वहाँ पर जोड़ेंगे अब अगला किते हैं he saw me do it उसने मुझे देखा do it यह करते हुए अब question यहाँ पर दो आते हैं कि पैसे voice बनेगा किसका क्योंकि यहाँ पर जो पैसे voice है यह पैसे voice सौ का भी बन सकता है और यहाँ पर do का भी बन सकता है कैसे बनेगा सबसे simple तरीका है कि he saw me do it तो इसका ऐसे बनेगा कि I was seen do it by him अब यहाँ पर ध्यानी देना कि see यानि कि see saw scene एक ऐसी वर्व है जिसकी बाद जो भी वर्व रखी होगी वह विस्टा फर्श्ट फोर्म में आएगी तो मैंने बहले यहाँ पर saw की third form scene यूज़ किया है लेकि तब भी यहाँ पर do का ही use करेंगे अब यह तरीका और भी है कि he saw it done by me आपके मन में एक तरीका ये भी आ रहा हुगा लेकिन ये सही तरीका नहीं है क्योंकि he saw whom उसने किसको देखा उसने मुझे देखा तो इतने sentence का पैसे वर्व बन चुका है लेकि में का डू है अब यह का तो डू है नहीं आपर तो यह पैटरिंग दब अलव हुए इसको वाँप हम वैसे ही छोड़ देंगे तो I was seen do it by him we noticed Ram run away अब ध्यान क्या देना है कि यहां पर we noticed Ram हमने notice किया किसको Ram को तो Ram was noticed run away by us लगाओ या छोड़ सकते हो अब यहां पर फिर से देखो यह जो पैर्सेवस में बना रहूं सारे सारे यह आपके बेर इंफिनिटिव वाले पैटरन फॉलो मैं कर रहा हूं